हेलो फ्रेंड्स, आज हम शेयर करने वाले हैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही आसान और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पापड़ की रेसिपी। बिना सोडा, बिना पापड़ खार और बिना ज़्यादा मेहनत के एकदम परफेक्ट पापड़ आप बना पाएंगे। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात कि इन्हें बनाने के लिए आपको धूप की भी आवश्यकता नहीं है। आप इन्हें पंखे की हवा में भी सुखा सकते हैं और साल भर स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होते। इस रेसिपी में एक और ख़ास बात है, ये पापड़ बनाने में हमने एक भी बूंद तेल का इस्तेमाल नहीं किया है। आप इन्हें रोस्ट भी कर सकते हैं और ये पापड़ बिना पापड़ खार और सोडा के अपने साइज़ के डबल और ट्रिपल फूलते हैं। तो आइए बनाना देखते हैं एकदम चटपटे आलू और साबूदाने के पापड़ एकदम आसान तरीके से। दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको अच्छी लग जाए तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और फैमिली के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कर सकते हैं। आइए देखते हैं ये आसान सी रेसिपी। आलू और साबूदाने के पापड़ बनाने के लिए हमने चार मीडियम साइज़ के आलू को उबाल कर कद्दूकस कर लिया है और बारीक वाले कद्दूकस से ग्रेट किया है। आप ये उबले आलू को छोटे टुकड़ों में काट कर आधे कप पानी के साथ ग्राइंड भी कर सकते हैं और इन्हें पापड़ की रेसिपी में पेस्ट या लिक्विड फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। इधर हमने एक कप साबूदाने को अच्छे से वॉश करके इनके लेवल से थोड़ा सा ऊपर तक पानी भरकर इन्हें सोक करने के लिए छोड़ दिया था पूरी रात के लिए। इन्हें कम से कम चार से पाँच घंटे के लिए ज़रूर सोक करना है, उसके बाद ही इन्हें इस्तेमाल में लेना है। ये साबूदाने कुछ ऐसे मैश होने चाहिए। आइए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। एक मिक्सी का ग्राइंडर जार लेंगे, इसके अंदर साबूदाना ऐड करेंगे और एक कप पानी लेंगे जिसका आधा हिस्सा हम इसके अंदर ऐड करेंगे और बारीक पेस्ट बना लेंगे। अच्छे से स्मूथ पेस्ट बन जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कुछ ऐसा है। आधा कप पानी बच गया है, आधे कप पानी के साथ हमने इसे ग्राइंड किया है। अब इस साबूदाने के पेस्ट को हमें चार कप पानी के साथ पकाना है। तो इधर हम एक गहरा सा पैन ले लेंगे, इसके अंदर ये पेस्ट ऐड कर लेंगे और जो जार में लगा रह गया है बचे हुए आधे कप पानी से इस जार को वॉश करेंगे और ये भी इसके अंदर ले लेंगे। और अब बाकी का तीन कप पानी हम और ऐड कर लेंगे। तो जिस कप या कटोरी से आप साबूदाना मापेंगे उसी से आपने पानी को भी मेज़र करना है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की आंच को चालू कर देंगे। अब सबसे पहले फ्लेवर के लिए इसके अंदर नमक ऐड कर लेंगे। एक कप साबूदाने के लिए एक छोटी चम्मच नमक काफ़ी होता है। अब इस साबूदाने के घोल को लगातार चलाते हुए पका लेंगे। इसे चलाते वक्त पैन के बॉटम तक स्क्रेप कीजिएगा ताकि ये नीचे तले से चिपके नहीं और आंच को मीडियम टू हाई रखेंगे। जैसे जैसे घोल पकता जाएगा ये चमकदार और गाढ़ा होता जाएगा। तो इसे हमें अच्छे से पकाना है जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। सात से आठ मिनट के बाद आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, कलर चेंज हो चुका है और ये थिक होने लग गया है। तो अभी साबूदाने का बैटर सेमी थिक है और इस टाइम पे हम आलू ऐड कर लेंगे ताकि साबूदाना और आलू एक साथ अच्छे से कुक हो सके और ये बैटर थोड़ा सा थिक हो जाए। और यहाँ पर आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आलू में एक भी लम्स नहीं होने चाहिए, यानी कि गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज़ पापड़ फट जाएंगे। तो जब भी आप आलू को ग्रेट करें कद्दूकस में तो उसमें ध्यान रहे कि मोटी गुठलियाँ नहीं जानी चाहिए। इन दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के लिए हम एक पोटैटो मैशर ले लेंगे जिससे आलू मैश करते हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा इसे हम मैश करते हुए चला लेंगे या फिर आप इसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक हैंड ब्लेंडर भी इस्तेमाल में ले सकते हैं। अब बस इस बैटर को हमें थोड़ी देर और पकाना है। चूल्हे की आंच को मीडियम टू हाई रखेंगे और इस बैटर को हम तब तक पकाएंगे जब तक कि इसमें से बबल्स ना उठने लग जाएं। तो अभी आप देख सकते हैं इसके अंदर बबल्स उठने लग गए हैं। और दूसरी पहचान ये है कि साबूदाने और आलू के घोल की एक कोटिंग सी होने लग जाएगी पैन के साइड्स में। आप देख सकते हैं पैन के साइड्स में चिपकने लग गया है। और तीसरी और बड़ी पहचान ये है कि ये बैटर काफ़ी थिक होकर इस स्पून से गिरेगा, ये देखिए। और चौथी और बहुत ही आसान सी एक पहचान कि इस स्पून पे एक बैटर की कोटिंग सी हो गई है, ये देखिए। और जब आप इस पे लाइन ड्रॉ करते हैं ना तो ये लाइन बन जाती है। इसका मतलब ये बैटर हमारा डन हो चुका है, रेडी है। ये थिक हो चुका है और जब हम इसे ठंडा करेंगे थोड़ा तो ये और थिक होता जाएगा। टोटल 12 से 15 मिनट हो गए हैं इस बैटर को पकाते हुए और ये बैटर डन हो चुका है। गैस की आंच को बंद कर देंगे और इसके अंदर कुछ फ्लेवर्स ऐड कर लेंगे। आधे छोटे चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स ऐड कर लेंगे। ये रेड चिली फ्लेक्स है, आप ग्रीन चिलीज़ को कट करके भी ऐड कर सकते हैं। हरी मिर्च, हरी धनिया, ये सब चीज़ें ऐड कर सकते हैं। जीरा ऐड कर लेंगे चौथाई छोटा चम्मच और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये फ्लेवर्स तभी ऐड करें जब बैटर हल्का सा ठंडा हो जाए और पापड़ हम तभी बनाएंगे जब बैटर हल्का सा ठंडा हो जाएगा। साबूदाने और आलू के इस बैटर को हम थोड़ा सा चलाते हुए ठंडा कर लेंगे, उसके बाद पापड़ बनाएंगे। और अभी आप देख सकते हैं ये बैटर गाढ़ा होने लग गया है। और अब आइए चलते हैं पापड़ बनाने की तरफ। पापड़ बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक मोटी प्लास्टिक शीट ली है, ये फ्रिज मैट है और आप कोई मोटी प्लास्टिक शीट पे ही ये पापड़ बनाइएगा। अब आप पापड़ बनाने का ये सबसे आसान सा तरीका देखें, इससे ना ही पापड़ आपके फटेंगे और ना ही काले पड़ेंगे। बहुत ही बढ़िया पापड़ निकल कर आते हैं। बस कुछ बातों का ध्यान रखिएगा। जब भी आप शीट पे पापड़ के लिए बैटर डालें तो कलछी के पिछले हिस्से से इसे ऐसे चला दें। इन्हें हल्के हाथों से चलाना है। ध्यान रहे चम्मच की धारियाँ पापड़ पे नहीं लगनी चाहिए। इन्हें बहुत ही ज़्यादा प्रेस करते हुए नहीं चलाना है, इससे पापड़ इवनली फैल जाते हैं, पापड़ पतले बनते हैं। और तीसरी इम्पॉर्टेंट बात कि ऐसे पापड़ टूटते भी नहीं हैं। ये पापड़ बनाने के बाद आप इन्हें धूप में सुखा सकते हैं या फिर फ़ैन के हवा में भी।
हमारे पापड़ सूखकर तैयार हैं और इन्हें हमने फ़ैन की हवा में सुखाया है। इन्हें सुखाने में दो से तीन दिन का समय लगा है। इन्हें हमने एक दिन की धूप भी दिखाई है। ये पापड़ बहुत अच्छा बनकर तैयार हुए हैं, ना ही टूटे हैं और ना ही इनमें क्रैक आया है और ना ही ये काले पड़े हैं। आइए इन्हें तल कर देखते हैं। ये पापड़ अपने साइज़ के डबल और ट्रिपल हो जाते हैं। बहुत ही चटपटे मसालेदार पापड़ बने हैं। ये पापड़ बनाने का तरीका सबसे आसान है। बहुत जल्दी फटाफट बनकर तैयार हो जाते हैं और खाने में भी ये टेस्टी लगते हैं। दोस्तों, हमने ये पापड़ बनाने में उबले हुए आलू का इस्तेमाल किया है। यदि आप कच्चे आलू से साबूदाने के पापड़ या फिर आलू के पापड़ या फिर कच्चे आलू के पापड़ बनाना चाहते हैं या फिर कोई भी पापड़ या फ्राइम्स की रेसिपी चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में सिर्फ येस लिखिएगा, आपको हम ये सभी रेसिपीज़ प्रोवाइड कर देंगे। दोस्तों, यदि आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक दीजिएगा, शेयर कीजिएगा इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और फैमिली के साथ। मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। Till then bye bye and take care. Thank you so much for watching.